नमस्कार, मैं NUPUR BARNWAL और आप देख रहे हैं National Dastak. पत्रकारिता के इतिहास में आज पहली बार हो रहा होगा जब ऐसा कुछ देखने को मिला है। यूक्रेन और रूस के बीच हो रहे युद्ध से एक बड़ी खबर सामने निकल कर आई है। आपने देखा होगा कैसे पिछले कुछ सालों में पत्रकारिता का स्तर भारत में गिर चुका है। टीवी न्यूज चैनल के जो पत्रकार हैं उन्होंने कैसे मोदी सरकार के इशारों पर, मोदी जी के इशारों पर, अपने आकाओं के इशारों पर नाचना शुरू कर दिया, उनके तलवे चाटना शुरू कर दिया। सच्ची पत्रकारिता क्या होती है शायद ये जनाब भूल ही चुके हैं, लेकिन अब रूस ने इनको आईना दिखाने का काम किया है। ऐसी कोई खबर निकलकर सामने आई है कि ये पत्रकारिता के इतिहास का ही नहीं बल्कि विश्व इतिहास का भी ऐतिहासिक क्षण है। इससे पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ था जो आज हुआ है। आज तक कभी किसी पत्रकार ने ऐसा नहीं किया होगा, किसी देश का इस तरह विरोध नहीं हुआ होगा, किसी प्रधानमंत्री का इस तरह विरोध नहीं हुआ होगा और अपने ही देश के विरोध में किसी टीवी न्यूज चैनल के कर्मचारियों ने ऑन एयर सामूहिक इस्तीफा नहीं दिया था अब तक। लेकिन रूस में ऐसा कुछ हुआ है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। रूस के TV news channel the Rain के कर्मचारियों ने सामूहिक इस्तीफा दिया है। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। यूक्रेन पर रूस के आक्रमण का पूरी दुनिया में ही नहीं बल्कि अपने ही देश रूस में भी विरोध हो रहा है। यहाँ युद्ध के विरोध में आए दिन विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। रूसी मीडिया में भी इसका विरोध किया जा रहा है और वो खबरें भी ऐसी ही दिखा रहे हैं, लेकिन उन्हें रूस के पक्ष में समाचार दिखाए जाने के लिए बाध्य किया जा रहा है। इससे मीडिया कर्मियों में भारी नाराजगी और ऐसे एक मामले में एक रूसी टेलीविजन चैनल के पूरे स्टाफ ने अंतिम प्रसारण में नो टू वॉर के संदेश के साथ ऑन एयर इस्तीफा दे दिया है। ये बहुत बड़ी खबर है। टीवी रेन के कर्मचारियों ने रूसी अधिकारियों द्वारा यूक्रेन युद्ध की कवरेज दिखाए जाने से नाराज होकर प्रसारण निलंबित करने के बाद ये फैसला लिया है और चैनल के संस्थापकों में से एक नतालिया ने अपने आखिरी प्रसारण में नो टू वॉर कहा और इसके बाद सभी कर्मचारियों ने स्टूडियो से वॉकआउट कर दिया। लेकिन क्या आप भारत में इस कदम की कल्पना कर सकते हैं कि ऐसा कोई ठोस कदम उठाया जाएगा? कोई पत्रकार अपने आकाओं के खिलाफ कुछ बोलेगा, कोई सवाल करेगा? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि भारत में गुलाम आत्माएं मनुष्य के रूप में निवास करती हैं, तो ऐसा कहाँ हो सकता है? पत्रकारिता तो छोड़िए, अब चाटुकारिता की सारी हदें पार करने वाले इन पत्रकारों से ऐसी उम्मीदें रखना भी बेकार है। लेकिन जार पुतिन द्वारा यूक्रेन पर किए गए आक्रमण का सबसे तगड़ा विरोध रूस के अंदर ही हो रहा है। टीवी रेन ने यूक्रेन पर रूस के हमले की आलोचना क्या की, जिसका नतीजा ये हो गया कि पुतिन ने स्पेशल फोर्स लगा दी उनके पीछे और टीवी रेन का दफ्तर बंद कराने के लिए लग गए। इसके पहले की फोर्स वहां पहुंचती, टीवी रेन के कर्मचारियों ने दर्शकों को अंतिम बार संबोधित किया, नो टू वॉर का नारा लगाया और स्टूडियो से बाहर निकल गए। ये आखिरी प्रसारण था। और त्रासदी देखिए कि जिस वक्त रूस के टीवी रेन के editor, anchor, producer, technical staff jar Putin के खिलाफ सामूहिक इस्तीफे का ऐलान कर रहे थे, उसी वक्त भारत के मीडियोकर पुतिन के लिए अनशन दलीलें गढ़ रहे थे। आपको मैंने कहा था कि रूस की क्रांतिकारी जनता एक दिन जार पुतिन को चौराहे पर टांग देगी, अब वो दिन नजदीक आ रहा है, बस देखते जाइए कि कैसे कैसे वो दिन नजदीक आएगा। टीवी रेन रूस के युवाओं में बेहद लोकप्रिय है। रूस के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने इसको बंद कराकर अपने अंत की तरफ एक कदम और बढ़ा दिया है। तानाशाह पुतिन की कब्र यूक्रेन की बहादुर जनता ने खोद दिया है, अब उसका गिरना बाकी है। लेकिन सोचिए ऐसा कुछ भारत में भी देखने को मिलता तो होता क्या आखिर? भारत की तस्वीर ही कुछ अलग होती। आज जो बिकाऊ मीडिया खबरें दिखा रही है, अगर इनमें से एक भी न्यूज चैनल ने अपनी आवाज उठाकर ये कहा होता कि हम सच्चाई का ही साथ देंगे, सिर्फ सच्ची खबरें दिखाएंगे या सरकार की जीहुजी करने के बजाय उनसे सवाल पूछेंगे, एक निष्पक्ष और सच्ची खबर दिखाएंगे। लेकिन नहीं, आज के समय में ये सब कहाँ मुमकिन है। आज पत्रकारिता को मजाक बनाकर रख दिया है भारत में। इंटरव्यू में ये सवाल पूछा जाता है कि आप थकते क्यों नहीं हैं? पत्रकारिता का स्तर नीचे आ चुका है और अभी ज्यादा कुछ नहीं बिगड़ा है। रूस से ही थोड़ा बहुत सीख लें तो बहुत आगे बढ़ जाएंगे। जो कदम इन्होंने आगे बढ़ाया है वो भारतीय मीडिया के मुंह पर करारा तमाचा है। लेकिन इस सब के बाद भी अगर इनकी जमीन नहीं जागती, इनका खून नहीं खौलता, तो ऐसी पत्रकारिता का क्या फायदा। खैर, इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहिए नेशनल दस्तक। धन्यवाद।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।